मुस्कुराई आप जार्खन में हैं क्योंकि जार्खन सीजल की परिच्छा का पेपर है फिर से लिख हो गया है इसका मतलब है दोस्तों इस परिच्छा के जो अंसर की है वो परिच्छा से पहले ही जारी कर दिया गया और इस अंसरकी को भारिक कीमतों पर बेचा गिया जिससे कि ओर अधिक से अधिक अस्कोर कर पाएं इस परिच्छा में दोस्तों अभी तक का जहारखन का ये इतिहास रहा है या फिर यूं कहें कि इतिहास गवा है कि जहारखन कोई भी एकजाम बिल्कुल फेर तरीके से अभी तक नहीं करवा पाई है मैं मानता हूँ कि इतिहास दोहराना बहुत अच्छी बात है, लेकिन किसी के जिन्दगी से भविशी के साथ खिलवार करके नहीं, यहाँ फिर से एक बार छातरों के भविशी के साथ खिलवार गिया जा रहा है। फर्स्ट और सकेंड पेपर की जांच शरू हो आज हो सकता है फैसला, यानि की ऐगह का कहना है कि सिर्फ और स्रिफ थर्ड पेपर में है गड़़ी और बाकी फर्स्ट सेंद सही है। के बाद ये एक्जाम लिया जा रहा था और बहुत ही जादा उम्मेदें थी छात्रों को इस एक्जाम से ये बहुत ही सालों के बाद ये एक्जाम लिया जा रहा था और उम्मीदों के साथ छात्र अर्मीड कार्ड निकाल कर एक्जाम हॉल पहुंचते हैं और जैसे ही एक्ज परिए लीक हो गया ता हुआ उमीद ही तूट जाता है मां जो आपका विस्वास होता है घ्रुसा होता है कहीं न कहीं तूटे DR को जार्खन जो बार बर बढ़ियर नीतिया अपना रहे है कि बहुत गलत कर रहे जार्खन के चात्रूं के साथ एक बर कर दिजहात रहे हुशाज सरकार या कोई भी इसके जो उम्र है जो भी इनकी इनकी था कर नहीं दे सक्ते प्र Convenоны करना किंगो ये किषने अधिकार दे दिया है कि यह आ यजेंसी परीच्छा को करवानी मैं सच्छम नहीं है RS करने की बारे में क्यों नहीं सोच रही है सरकार और सिर्फ यहीं पर इın proving के प org product आतु उस इसंभ गल्ती करते हैं बारबर उसको सुधने का प्रयाश नहीं करते हैं शिर्व बोगों को सुलिप गुम्रा करने का प्रयाश कर रहें इनको सारी बातरं समझ मा जाती है तो सरकार के पास इतनी अगं常 कोई भी या प्रवरी को दूसरा इक्जाम चार फरवरी को तो पेपर अब उनको ये नहीं समझे माथा है कि आगे क्या होने वाला है क्या सरी थर्ड बर्वर्वरी चाहिए जाये गा या इसका वेबसाइट जारी किया पेपर को यह रध्र जाए जिसका एक्जाम 4 फरवरी को है उससे ये समझ मारा है कि उसको एक्जाम देना चाहिए नहीं देना चाहिए उस 4 तारिकों भी रद किया जाएगा तो इस तरह से जो चात रहें स्टूडेंट है काफी ज़्यादा कन्फ्यूज है क्यों उन्हें क्या करना चाहिए यहां पर student तो confusion जरूर है लेकिन यहां पर आपको धहरी रखकर कदम आगे बढ़ाना होगा अब सवाल उड़ता है कि क्या चार फरवरी को एक्जाम देना चाहिए या नहीं अधी एक्जाम होता है जितने भी छात्र को एक्जाम चार तारी को देना है अधी एक्जाम चार को होता है तो आपको एक्जाम जरूर देना चाहिए क्योंकि आप भी जानते हैं कि यह जारखन है और जारखन में कुछ भी निश्चीत नहीं है यहां कुछ भी हो सकता है कब बादल फट जाए कब बारिस हो जाए यह कहना मुस्कील है तो यह सरकार की तो अलग बात है यहां पर तो यदि चार तारिको एक्जाम होता है तो एक्जाम आप जरूर दें भाले इसका एक्जाम आगे चलकर रद क्यों ना हो जाए यहां पर एक सवाल और उठता है कि क्या यदि अठाई तारिक का जो पेपर है क्या वो लीक हो सकता है तो क्या चार तारिक वाल लीक नहीं होगा तो इसका एक ही जवाब है जिलकुल हुआ होगा और इसमें कनफर्म है अगर अठाई चारिक अगर हुआ है तो चार तारिक वाला भी जरूर हुआ होगा इसमें guarantee है, इसमें कोई सक नहीं है, लेकिन यहाँ पे सभी छात्रों का एक ही अबाज होना चाहिए, कि इस exam को cancel किया जाए, इस exam को रद किया जाए, और जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी रद किया जाए, यहाँ पे CBI का मांग जरूर होना चाहिए, CBI के जाच की जो मां पाज उठाना होगा, क्यों इस agency को यहाँ से change किया जाए, इस agency हमें नहीं चाहिए, इस agency का हमें पहिसकार करना चाहिए, क्योंकि अभी तक कोई भी exam हो, जारखन की, कोई भी exam फेर तरीके से नहीं करवा पाईए, इस agency नकारा है, निकम्मा है, इस agency कोई भी exam फेर तरीके से बिल्कुल ओनेस्ट तरीकी से नहीं करौआ पाएगी आगे भी भविस्ट के लिए आपी जो भी तरक पाई है नहीं करौआ पाएगे इसको यहां से बहिसकार किया जाए आप यहां देख सकते हैं प्रश्ण पत्र यह रहा और यहां इसके यह जो वाइरल है वीडियो जो भी वाइरल अनसर की जो है अनसर्चीट है यह सही है उने अफ़वा के तरीके से लिया गया पहले लेकिन जब एक्जाम देखर आए जब उनके पास परश्न पत्र थे, जब उनको, वे लोग मिलान किये इसको, तब उन्हें यकीन हो गया कि वाकई paper leak हो गया है, और ये सरकार जो यहां agency का कहना है, कि मातर ये third paper leak हुई है, third paper का ही answer leak हुआ है, तो agency कहने से क्या होता है, यहां पे सभी आने की तीनों के तीनों paper leak हुए हैं यहां फिर सोच के बताईए कि कौन सा इतना सरीफ चोर है जो पेपर थर्ड का ही उसका अंसर चुराएगा और वान टू का जो है पेपर पेपर वान टू का छोड़ देगा सो क्या इतना इमंदारी आपको दिखाए देता है जारखन में बिल्कुल नहीं और पर वारिकवा हो, दोनों ही एक्जयम रद किया जाए बिल्कुल एक नए सीरियस से एकजयम को लिया जाए एजयनिसी को च्यांज किया जाए CBI की जाँच हो और बिल्कुल फेयर तरीके से हो चलिए आपके कुछ लाइनों को देख लेते हैं जारकन कर्मचारी चैन आयोग जैसे सी की 2017 पदों के लिए शमान अशनातक अस्तर की संयुक्त प्रतियोगिता परिचार अभिवार को 2735 कैंदरों पर हुई लेकिन प्रशन पत्र और अंसर सनिवार रात को ही सोचल मीडिया पर वाइरल हो गए फर्स्ट पेपर को लिए फाइंग पेपर था जिसमें हिंदी वा अंगरेजी सवाल थे सЕН्ड पेपर रिजिनी लेंगविज गता इसी पेपर वाइर हो रहे थे लेकिन थर्ड पेपर समान या जिंड का आंसर वायरे हो था परिच्छा के बाद सवालों का मिलान किया गया तो अधिक्तर सवाल और जवाब मिल रहे थे हलांगी कर्मांग अलग था मामले खुलासा होने के बाद आयोग ने रात थर्ड पेपर की परिच्छा रद कर दी यहां पर देखिएगा शिर्फ राव सिर्फ थर्ड पेपर की परिच्छा रद ही आनी की फ़र्ट और सगेंड बिल्कुल फेर तरिके से हुई है बचाए जा रहा है अब परिहार यह देखिए वर्ड किस तरह से यूज किया गया है अब परिहार बताया वहीं फर्स्ट यूं सेकंड पेपर लिक होने की जांच की जा रही है सुमार को फैसल लिया जा सकता है इस सब्द में जब आयोग के अध्यच नीरज शिना से संपर करन कौन ही नहीं उठाया देखिए नीरज जो देशिना है उने उन्हें नहीं उठाया वने कोई बात करने की नहीं थी वहीं ठीप्टी सचीव मधुमिता कुमारी से सवाल सब्सुने के बाद फोन कार दिया अँदर एक अधिकारी ने बताय की सोमार को आयार डर्ज कराई जांच हो बावुलाल मरेंडी आनी के हमार जो पूर्शीम थे उन्होंने क्या कहा है। भाजपापरते शद्याज बावुलाल मरेंडी ने ज्यसेसी का पेपर लिख होने की सीवय जांच करानी की मांग की है। उन्होंने कहा कि छात्रों ने सोसल मेडिया पर आंसर सिट जारी करने की वहीं परिष्छा पहले सोसल मेडिया पर प्रश्ण पत्र आने की बात भी सामने आ रही है। और अभी सनी इस शुरुआ से ही हो रहा है। अभी तो कोई एक्जाम फेर तरीक से करवा नहीं पाईए। अब चलिए कुछ इंट्रेस्टिंग बातों को देख लेते हैं। यहां पर पत्ना और गया में रटाया गया था आंसर। अब देखिए यह क्या माजरा है। पत्ना औ मुदाबिक देखिए सुतरूं के मुदाबिक बताया गया है। माफिया पहले ही प्रश्न पत्र उडा लिये थे। जार खन की जो एजरऑन से इतना वीक है कोई भी इसका ही। इसका अंसर की भी बनवा लिया था। बिहार है रियाना और राइस्थान के परिच्छा मापया ने परश्ण पत्र उडाने के बाद मोटी रकम लेकर बहुत भारी रकम लेकर परिचार्थियों से सोधा किया फिर उन्हें लेकर परश्ण पत्र साथ अंसर भी रटवा दिया फिर उन्हें गया लाया गया वहां के ए इसी दोरान पेपर वाइरल हो गया, अब यहां देख सकते हैं कि जारखन का जो एक्जाम होता है, जारखन में ही सेव नहीं है, हरियाना और राइस्थान के जो माफिया हैं, वे लोग इसका आंसर की आंसर सीट चुरा लेते हैं, यानि कि आंसर सीट चुराने का मतलब है कि हरियाना और राइस्थान के जो माफिया हैं, जारखन में आकर यहां के जो परिछा होता है, उसके पेपर जो अंसर है, उसको लिक कर देते हैं, उनको चुरा लेते हैं, और परिशार्थियों के साथ अशुडैन को बेच देते हैं, वो भी भार यह मतलब 20-25 लेना और उसको बेच देना, तो दोस्तों इस बार फिर एजनसी ने अपना खेल खेल दिया है, और यदि इस बार फिर से छातर चूप रहते हैं, तो एजनसी आगे भी ऐसा खेल खेलते रहेगी, और छातरों के भवीशी के साथ खिलवार करते रहेगी, तो यहां पर छातर अबर चाथ्रों को पुरी जूटता के साथ आवाज उठानी होगी, CVI की पूरी से, निस्पचता से जांच करनी होगी, उनकी डिमान करनी होगी चाथ्रों को, कि CVI की जांच हो, और एजेंसी को यहां से वहिसकार किया जाए, दूसरी किसी agency को invitation देना चाहिए इस exam को conduct करवाने के लिए क्योंकि इस agency में काबिलेत नहीं है वो बिल्कुल potential नहीं है कि इस exam को इतने बड़े अस्तर पर conduct करवा सकते हैं तो इस agency है उसको change किया जाए परिवर्तन किया जाए और सभी छात्रों का एक अबाज होनी चाहिए कि जो exam हुआ है और जो चार तारी को exam होने वाली है उसको रद किया जाए cancel किया जाए ताकि जो एक नई series से बिल्कुल जो होता है निस्पच तरीके से आगे exam conduct कराए जाए कम से कम दो से तीन महने का समय दिया जाए छात्रों को बिल्कुल फेर तरीके से exam लिया जाए और जो जो भी इस घोटाले में सामिल हैं जो भी गुनेकार हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा दिया जाए यहां पर बार बार इतिहास को दोराया है agency और यहां की सरकार ने इस पर बारी है यहां पर नियाले की नियाले की बारी है कि वे अपने समता से यहां के जो इतिहास बनाने की बदलने की और जो बार बार जो इतिहास दोराय जा रहा है उसको आगे बढ़ाने की और एक नया इतिहास रचने की इस घोटाले में जो भी बेक्ती सामिल है जो लोग सामिल है जो माफिया हो या एजेंसी सामिल है उसको कड़ी से कड़ी इतनी बड़ी सजा होनी चाहिए ताक मैं आपको सामने दिखा देता हूं यहां पर देख सकते हैं जहारखन के दवारा ओफिसल वेबसाइट पर एक अधिसूचना जारी किया गया है जहारखन समान अशनातक योगिता धारी संयुक्त परतियोगिता परिच्छा 2023 अंतरगत दिनांग 281-24 को शंपन तिर्थिया पाल पुनर आयोजन की तीथी आयोग के वेबसाइट पर अथा शेकर प्रकासित की जाएगी आने कि यहां पर इसमें लिखा इनका आयोग का मानना है कि मात्र जो तिर्थिये पेपर हैं 28 तारिक वाले उसमें ही गड़वड़ी पाई गई है बाकि जो पेपर 1 & 2 है वो साफ सुत अभियार्थियों को पटना और गया मेरट वाया आंसर तब परिच्छा देने आये गए देने गए पर जहारखंड यहां देख सकते हैं प्रश्ण पत्र और आंसर पहले ही सोचल मीडिया पर वाइरल यहां देख सकते हैं सवाल वही थे लेकिन उसके करमांग बदले हुए परिच्छा और इसके और भी परिच्छा होने बाकी हैं